तो हेलोड़ी एस्टोंट्स और फ्रेंट्स आज की सुड़ी में बात करने वाले हैं नेशनल हाउसिंग बैंक एनेच्बी एसिस्टेंट मैनेजर एन भेडियस रिक्यूट्मेंट पोस्ट के बारे में मेरित लिस्ट बनाया जागा तमाम जनकारी यहां पर देने का प्राइस करेंगे तो बने रहीएगा और कंप्लीट वीडियो को बात कीजिएगा यदि फिर भी किसी परकार का कोई डाउट हो तो हमसे आप को मेंट वक्स में लिखकर पूछ सकते हैं सभी दोस्तों भाई उसे यह भी कहना चाहेंगे कि प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छा लगे इंफर्मिटी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों में भी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इसका इंफर्मिशन मिल सके क्योंकि शेयर करने से उन्हें पर आपके नोटिफिकेशन के दवारा जारी किया गया है और इस नोटिफिकेशन में आपको सभी डिटेल्स दिये गये हैं सबसे पहले में इंपोर्टेंट रेट्स को समझ लेंगे आपका जो सभी कटफ यानि सभी जो डेट्स के लिजबीटी कैटरिया होंगे वह एक नोव दोजार तरीस से आपके क इंफर्म किया जाएगा उसके लिए आप हमारे टेली का चैनल से जुरू सकते हैं लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिफेंस ट्यूटर जॉब अपडेट या फिर ऑफिसियल के नाम से चैनल है आप उससे जाकर जूर इसे चैनल मनेजर है चीफ फाइनेंस ओफिसर एकोनोमिस्ट है उसी पकार से तबाम यह है पर पोस्ट लिखे गए हैं आप इससे देखकर हैं यहाँ पर समझ सकते हैं जैसे कि एसे कि साहीं जो वेकंसी है आगे बहते हैं और बात कर लिते हैं आपके आपकी आप किस तो आप सभी पोस्ट के डिकार्डिंग यहां पे एज लिमिट को चेक कर सकते हैं, आपका जो भी एज लक्सेशन आपको मीलेंगे, कैटगरी वाज यहां से आप अपने चेक कर सकते हैं, यह हम आपके जो नोटिफिकेसन है, इसको प्रोपर अच्छे तरीके से समझा देंगे पर है, उसके डिकार्डिंग जो आपका minimum education qualification रखा गया है, वो क्या रखा गया है, कि मास्टर डिग्रिंग हो चाहिए, इकनोमिक्स में, विट एस सलाइज इन मोनेटरी एकनोमिक्स और इकनोमेट्रिस इस फ्रॉम डिकोनाई इंडियन और फॉरिन उन्वर्सिटी ठीक है, और साथ यहाँ पर आपका डॉक्टरेट डिग्री इन इकनोमिक्स बैंकिंग फाइनांस फंविकोनाई इन्वर्सिटी इनको प्रॉर्स दिया जागा ठीक है, लेकिन आपका उपर वाला जो है, वह एलिजबी ठीकेट एरिया है, यहाँ पर देसक्रिकते हैं, आपको 15 आप आपके पास experience होना चाहिए, किसमे किसमे इन commercial bank और FI reputed dating agency, यह सभी चाहिए आप यहाँ से पर सकते हैं, इन सभी में क्या होना चाहिए आपके प्रकार का, 15 साल का कम से कम आपका experience होना चाहिए, फिर general manager project finance के regarding आपका minimum 15 से 12 एर का experience होना चाहिए, उसे पकार से सभी आप अगर प्रकार के पोस्ट है, जैसे कि एक पोस्ट आपको बता लेते हैं, एक पोस्ट यहाँ पर दिखेगा, जैसे कि जिप्टी मना जेख रहा है, इसके लिए पोस्ट बेजिव चाहिए, economics में, और इसके लिए 2 यहर का experience मांगा गया, कितने सिर्फ 2 यहर का, आगे बात कर लेते ह पर आपके application developer के लिए contextual basis है, जिसमें BE, BTEC, MCA, MTEC, MSC, CS और IT में होना चाहिए, जिसमें के regarding greater than 24 मन्त और less than 48 मन्त, आपके बास क्या होना चाहिए, आपके बास profile होना चाहिए, जोब का, यानि आपके बास इतना का experience होना चाहिए, ठीक है, तो यह सभी क्या आपके education qualification experience है, और अब यह दर पोस्ट है, आप उसे पर सकते हैं, क्योंकि एक-एक पढ़के बताएंगे, तो सारा समय इसी में चला जाएगा, ठीक है, अब समझ लेते हैं, यहाँ पर हम जाकर, कि बिभिन परकार के पोस्ट है, उनके रिगारिंग जॉब रोल से भी डिसाइड के जएगे है आपको credit appraisal करना पड़ेगा, another type of work भी आपको हो सकते हैं, उसे पकार से बिभिन परकार के पोस्ट है, जिस पोस्ट के रिगारिंग आप अगर फॉर्म को भढ़ेंगे, वहाँ पे आप अपने job profile को check कर सकते हैं, जैसी कि एक और बता जाते है, assistant general manager का है, इसमें की job profile यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपका to track, analyze, evaluate, forecast, key economics and financial data, यहाँ आपको track करना पड़ेगा, record रखना पड़ेगा, analyze करना पड़ेगा, उसके इमसा, किस पे, financial data पे, और आपके यहाँ पर अनदर परकार के work भी उसकते हैं, जैसे conducting, impact, studies, और various topic issues, ठीक है, तो यह सभी किया, education qualification बता दिया है, आपका यहाँ पर हमने, आपको काम क्या करना पड़ेगा, वो भी हमने बता दिया, अब आपका हम बात करेंगे, आपके selection process की ग्यारिंग, जो selection process है, assistant manager का, उसमें क्या होंगे, आपके phase 1 में online इंग्जान होंगे, और phase 2 में क्या होंगे students, आपके descriptive paper होंगे, phase 2 मतलब आपका descriptive paper मतलब आपके जो, phase 1 में जो online इंग्जान होंगे, उसी समय जस्ट बाद आपके descriptive paper ले लिए जाएंगे, और phase 2 जो होगा आपका students, उसमें आपका interview होगा, ठीक है, तो आपका selection process कैसे होगा, इसमें की question किसे पूछे जाएंगे, reasoning and computer aptitude से, फिर आपके general awareness से, English language quantity aptitude, इसे total कितना को सनोंगे, आपके 200 को सनोंगे, 200 marks के आपके तीन घंटे के समय दिया जाएगा, और उसी के उसी समय, यानि जस्ट उसके कुछ दिर बाद ही आपका descriptive paper लिया जाएगा, 30 मिनट का, ठीक है, और next आपका जो post है, आपका general manager assistant हिंदी का है, next आपका क्या है, general assistant manager हिंदी के regarding है, इसमें क्या होंगे, आपका इसमें भी अलगरल पकार के क्या होंगे, एक objective paper होगा, और फिर क्या होगा, आपका descriptive paper होगा, ठीक है, objective paper आप देख सकते हैं, तीन घंटे का यहाँ पी होगा, 170 को सनोंगे, 200 marks के, और यहाँ पे descriptive paper होगे, दो-दो को सनोंगे, ह यह आपके सिर्f qualifying nature के होगा, इसमें आपको सिर्f qualifying करना है, आपका जो merit बनेगा, वो आपके objective paper के को लेकर, और आपकी interview को लेकर, आपको समझ में आए होगा, कि आपके यह जो दोनों post है, इसमें आपका merit list बनेगा, वो objective paper, यानि objective जो question है, इसके number और आपके interview के number के basis इतने भी descriptive paper हैं, दोनों post के regarding, वो सिर्फ आपको qualifying nature के होंगे, उसमें सिर्फ आपको qualify करना पड़ेगा, अब समझेगा students, penalty marks भी आपको objective paper में लगेंगे, यानि एक बटे चार गलत करने पर आपको marks को deduct किये जाएंगे, और students, इतने होने के बात क्या होगा, आपको interview के लिए ब प्रोपर जो merit बनने का, जो marks है, वो decide करेगा, ठीक है, और आपका जो merit बनेगा, वो 80-20 के basis पे merit बनेगा, यानि 80 जो marks होंगे, वो आपके return से लिए जाएंगे, और जो की objective papers लेंगे, और आपके 20 marks जोंगे, वो interview से लिए जाएंगे, 20 marks यानि 20%, ठीक है, तो 80-20 के ratio पे आप आपका DIY manager, फिर आपका senior project, financial manager, contractual basis पे फिर project, finance manager, और contractual basis पे फिर application developer के लिए, इन सभी के लिए आपका कोई return यानिशन नहीं होगा, सिर्फ आपका interview लिया जाएगा, आपका application का sort listing किया जाएगा, और interview के basis पे क्या होगा, आपका selection किया जाएगा, ठीक है, तो सायद आपको interview के basis पे आपका selection होगा, ठीक है, तो students आपको यह सभी कुछ समझे आएगा, अब हम बात कर लेते हैं, आपके simple salary के बारे में, आपको, जो main चीज़ आपको समझना है, जो salary है, अगर बात करते हैं, यहाँ पे कुछ post है, जैसे कि general manager, duty general manager, assistant manager, उसके regarding salary आप यहाँ पे देख सक salary, और सिर्फ किसके लिए, आपके उपर वाले दो post के लिए, फिर नीचे वाले assistant manager के लिए, जो आपका salary रहेगा, वो लगबग आपका 80,000 के असपास रहेगा, फिर deputy manager का salary रहेगा, फिर assistant manager, scale 1 का salary रहेगा, वो भी आपका 40,000 के असपास रहेगा, ठीक है, बात करते हैं, हम overall gross salary बता रहे हैं आपको, फिर chief economics जो contractual post है, यह सभी contractual post है, इसमें आपको salary जो मिलेंगे students, वो कैसे मिलेंगे, वो मिलेंगे आपको fixed pay पे, जैसे कि आपको 1.25 लाग पर मत का salary मिलेगा, senior application developer का, chief economics का, 5 लाग का आपका gross पे होगा, जिसमें के 3.75 आपके fixed pay होंगे, और 1.25 variable प मिलेगा आपको, फिर object finance के लिए 2.5 लाग का परमत आपको मिलेगा, ठीक है, और यह आपको कितने 5 साल के लिए, और 3 साल का आपका contract रहने वाला, जो contractual होंगे, और उपर जो post है, यह क्या होंगे, आपके permanent post होंगे, तो साथ आपको सभी details समझ में आओगा, भले ही वीडिय जनकारी पूरी मिली होगी, अगर हम थुरा से बात कर लेते हैं, यह जो online center होंगे, वो बिमिन प्रकार के center आप यहां से check कर सकते हैं, आपका जहां भी center नजदीक लागे, आप वहापे center को भढ़ सकते हैं, बिहार के लिए पटना, कोलकाता, यह सब देख सकते हैं, आपके center आपके हैं, ठीक है, तो रखते हैं इस वीडियो को यहीं पे, मिलेंगे next video में, सभी जनकारी हमने देने का फ्रयास किया है, और अच्छे से हमने समझाया है, फिर भी कोई doubt हो, हमसे कोई दलती हो, तो आप हमसे comment box में लिक कर पूछ सकते हैं, रखते हैं इस वीडियो को यही पे, मिलेंगे next video में, thanks for watching